हेलो दोस्तों, welcome to my channel Desi hacks by Neha. दोस्तों, स्प्राउट्स प्रोटीन इंटेक करने का बहुत ही अच्छा सोर्स होता है। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर साबुत दालों का यूज़ किया है स्प्राउट्स बनाने में। इसमें मैंने 3 से 4 तरीके की दालें जो हैं वो मिक्स की हैं। अब हम 4 टेबलस्पून स्प्राउट्स लेकर इस चॉपर में चॉप कर लेंगे। इनको बिल्कुल भी बारीक नहीं पीसना है, इनको दरदरा सा रखना है, क्योंकि इनको जब हम पराठों में डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, क्रिस्पीनेस रहेगी पराठों में। तो इसके बाद अब हम इसको चॉप कर चुके हैं और देखिए दरदरा सा पिस चुका है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और अब हम थोड़ी सी सब्जियां भी इसके अंदर चॉप करेंगे। तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया लिया है, थोड़ी सी मेथी ली है। आप चाहें तो मेथी की जगह पालक का भी यूज़ कर सकते हैं। 2 कली लहसुन की और 1 इंच अदरक का टुकड़ा डाला है। तो दोस्तों, इसको ओपन करके देखेंगे तो सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से चॉप हो चुके हैं। अब हम इसको भी स्प्राउट्स वाले बर्तन में निकाल देंगे। अब इसके अंदर कुछ मसाले मिलाएंगे, जैसे कि मैंने इसके अंदर सूखी लाल मिर्च मिलाई है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर इसके अंदर हम मिलाएंगे और इसके अंदर हम सौंफ, दोस्तों इसमें सौंफ ज़रूर डालें, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सौंफ का। और थोड़ी सी हींग और नमक डाला है और इसके अंदर मैंने 1 चम्मच घी भी डाला है। इससे भी बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बनेंगे आपके पराठे जो हम बनाने जा रहे हैं आज। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर मैं 2 बड़े वाले स्पून जो है वो वीट आटा डाल दूँगी। अब इस आटे को अच्छे से मसल मसल कर इन सब इंग्रेडिएंट्स के साथ मिक्स कर लेना है इस तरीके से। और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर जैसे हम रोटी का डो लगाते हैं ऐसे इसका भी डो लगाकर रेडी कर देना है। तो ये सब मिक्स हो चुके हैं दोस्तों। इसका टेस्ट बिल्कुल बेडमी पूरी जैसे हम खाते हैं ना दोस्तों, बिल्कुल वैसा आने वाला है। इसको खाने के बाद शायद वो आप ना बनाएं और यही बनाकर खाएं हमेशा। तो देखिए हमारा जो डो है बनकर रेडी हो गया है। अब इसको हम 10 to 15 minutes के लिए रेस्ट करने देंगे। इतने हम हमारा यम्मी सा कर्ड बना लेते हैं। इसके साथ बूंदी का कर्ड मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने हाफ बोल थोड़ा पतला सा कर्ड लिया है। इसके अंदर मैं जीरा पाउडर, चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। और हरा धनिया, थोड़ी सी लाल मिर्च ऊपर से और जीरा पाउडर स्प्रिंकल करके इसको सर्व करेंगे हम हमारे पराठों के साथ। तो हमारा जो रायता है वो बनकर एकदम रेडी हो चुका है। दोस्तों, इन पराठों के साथ ये रायता आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगा था ये रायता इन पराठों के साथ। तो चलिए अब हम इन पराठों की तैयारी करते हैं। तो थोड़ा सा इसको और मसल कर हमें सॉफ्ट कर लेना है आटे को। ये पराठे क्रंची और सॉफ्ट दोनों ही तरीके के बनने वाले हैं। तो चलिए बनाते हैं हमारे स्प्राउट्स और मेथी के पराठे। तो इस तरीके से थोड़ी सी लोई लेकर उसको गोल कर कर उसको इस तरीके से बेल लेना है। इन पराठों को पतला नहीं बेलना, थोड़ा सा मोटा ही रखना, नहीं तो ये जो पराठे हैं वो दरदरेपन की वजह से दाल के वो बीच में से उसमें छेद होने का डर रहेगा। तो दोस्तों देखिए हमारा जो पराठा है वो बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हमें जितने पराठे बेलने हैं हम बेल कर रख लेंगे, क्योंकि पराठे आपस में चिपकते नहीं हैं। तो यहाँ पर मैंने 2 पराठे जो हैं उनको बेल लिया है इस तरीके से, और आपको इनको बिल्कुल भी पतला नहीं करना है। अब हम तवा गरम करेंगे और तवे पर इसको घी लगाकर अच्छे से दोनों साइड से सेक लेंगे। तो तवा गरम हो चुका है, उसके ऊपर हमने घी डाला, हमारा पराठा डाला, अच्छे से दोनों साइड से इसको सेका।
एक साइड से सिक गया है, अब इसको हम पलट लेंगे। अब इसके ऊपर हम घी लगाएंगे। आप चाहें तो तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पर घी लगा रही हूँ। घी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसको आप लो मीडियम फ्लेम पर ही सेकें, क्योंकि लो मीडियम फ्लेम से एक तो ये क्रिस्पी बहुत बनेगा और इसके अंदर जो हमने sprouts डाले हैं दरदरा के, उसको वो थोड़े से कच्चे हैं तो वो पकने में भी थोड़ा टाइम लेंगे और पकेंगे तो ही वो क्रंची होंगे। तो हमारा क्रिस्पी सा पराठा बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हम हमारा दूसरा पराठा भी सेक कर रेडी कर लेंगे। एकदम लाल लाल एकदम क्रंची सा पराठा है। आप ज़रूर बनाइएगा इस पराठे को दोस्तों, और आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि ये पराठा आपको कैसा लगा, आपने ये घर पे ट्राई किया या नहीं। ये पराठा आप रोज़ बनाकर खाएंगे, मेरी एक गारंटी है अगर आप इस तरीके से इसे बनाएंगे तो। हम इस यमी से कर्ड के साथ इस पराठे को सर्व करेंगे। देखिए एकदम सॉफ्ट क्रंची ये पराठे दिखने में भी हैं और मैं तोड़ के दिखा रही हूँ, एकदम सॉफ्ट भी हैं और इस कर्ड के साथ तो इसके कहने क्या। तो अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियोस, हेल्दी वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूँ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you for watching.